लंबा गहरा श्वास जाएगा आपने आप बस साक्षी हो की द्रश्टा बन करके सहज चित्त हो करके एक आग्र चित्त प्रसन्न चित्त हो करके दत्त चित्त हो करके भगवान के साथ एक आत्म हो करके श्वासों की गति को देखना इसको बुद्ध दर्शन में विपश्चना ध्यान कहते है इसको जैन धर्शन में प्रिक्षा ध्यान कहते है इसको योग दर्शन में ध्यान योग कहते है जैसे इस शासों पर ध्यान लगाते हैं शासों की गदिसों उक्षम हो जाते हैं मात्र शास्म का ही ध्यान ने, शास जो देने वाला है, प्राण जो देने वाला है, उस प्राण आधार, जीवन आधार, प्रभु उंकार का ध्यान करें तो शास के साथ शास लिया तम मन ही मन हो इसको मानसी पजाब कहते हैं और मानसी पजब के बाद फिर अजब अजब अपने आप हो जाता है हर शास के साथ हो ओम का दिया शास लेते समय हो शास चोड़ते समय हो ये दूसरा चर्ण हुआ फिर ओम के अर्थ की भावना ये तीसरा चर्ण हो गया कि ओमकार प्रभू आप ही सब के करता या दा क्रीटर एंड सस्टेनर आफ दिस हॉल एक्जिस्टेंस प्रभू आप सब के करता अब परमात्मा को सर्व करता सर्वनियन्ता सर्वाधार सर्वज्य सर्वेश्वर सर्वशक्तिमान के रुपने हमने स्विकार कर लिया तो ध्यान घटित हो गया ध्यान पूरा हो गया जब सर्व करता हम प्रभू को बोलते हैं प्रभू परमात्मा भगवान खुदा अल्लाह और मैटी गोड़वाहे गुर्वकालपुर्ख परमात्मा को जब हम सर्व करता के रुप में सिखार कर लेते हैं तो शरीर की एक-एक कोशिका से लेके आजिया चक्र या हिरदाई चक्र जो भी एक स्थान विशेश वहां से लेकर के पूरे श्रिष्टी चक्र में शरीर के एक-एक कोशिका एक-एक बोड़ी के सेल जेंस, क्रमजोंस, डियने, टीशो और्गेंस, पुरे एक्जिस्टेंस से लेकर के हमारे पिंड़ से लेकर केस ब्रम्मानद पूरे कितनी वज्यानिक, कितनी अधभुत, कितनी रहसिपोन, कितनी रोमान चब कितनी महान रचना है प्रफु की प्रफु, तु महान है प्रफु, तु महान है तु ही तू ही सब को चा incentives तेरे ही सब कोच है। तेरे निहीं सब कोच है। ओंकार की आर्थ की भावणा जब करते हैं? ओंकार नाम जबते जबते प्रभु की जब अनन्त ज्यान का अनन्त गन कर्म स्व भाव का। प्रभु की सनन्त स्रिष्टी का, स्रिष्टी के परे भी वो है, वो स्रिष्टी का करता है, स्रिष्टी के अंदर भी है, स्रिष्टी के बाहर भी है, स्रिष्टी मै भी है, उसको प्रभु का विश्व मै रूप कहते है, और विश्व के परे भी है, विश्व आतीत है, उस प् ओम तद्साद। ओम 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 ऐसे ओंकार का ध्यान करते गए। दोना हतों को पर उठा लिजया आपर समय कर दिये। ऐसे ओंकार का ध्यान किया।